नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएँ होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन कौन सी सूचनाएँ हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे थे सर इसका ऑर्डर कब तक आ सकता है। तो जो जानकारी निकल करके आ रही है कि इसका जो ऑर्डर है सात तारीख से लेकर के चौदह तारीख के बीच में, यानी कि सेकेंड जो वीक है उस सप्ताह में इसका ऑर्डर जरूर आ जाएगा और सात तारीख वाली जो कॉज लिस्ट है वो आज जारी होगी। तो आज मालूम चल जाएगा कि सात तारीख को जो आपका ऑर्डर है वो आएगा या किसी अगली तारीख को आपका जो ऑर्डर है वो आएगा। इसके बाद में अगली सूचना है खंड शिक्षा अधिकारी बीएड प्रवेश परीक्षा की। लिखा है बीईओ बीएड परीक्षा स्थगित कराने को राज्यपाल से गुहार। बीएड प्रवेश परीक्षा और बीईओ प्रारंभिक परीक्षा स्थगित किए जाने की मांग को लेकर के अभ्यर्थियों ने राज्यपाल को ज्ञापन प्रेषित किया है। युवा मंच के संयोजक राजेश सचान के नेतृत्व में छात्रों ने राज्यपाल को भेजे गए ज्ञापन में मांग की है कि तेजी से बढ़ रहे कोरोना संक्रमण को देखते हुए परीक्षाओं को स्थगित किए जाने का तत्काल निर्णय लिया जाए। छात्रों का कहना है कि हालात इतने खराब हैं कि केजीएमयू के रेजिडेंट डॉक्टरों के संक्रमित होने के बाद उन्हें अपने ही संस्थान में 20 घंटे बाद काफी जद्दोजहद करने पर बेड मिला। ऐसे में जब लाखों छात्र परीक्षा देने के लिए घर से बाहर निकलेंगे और उनके अभिभावक भी साथ होंगे तो क्या होगा। उधर इंकलाबी नौजवान सभा इनौस ने भी 9 अगस्त को बीएड प्रवेश परीक्षा और 16 अगस्त को प्रस्तावित बीईओ प्रारंभिक परीक्षा टालने की मांग की है। इनौस के प्रदेश सचिव सुनील मौर्य ने कहा कि कोरोना महामारी का संकट पूरे प्रदेश भर में है और ऐसे में छात्रों की जान को खतरे में नहीं डाला जा सकता। कोरोना संक्रमण का विद्यार्थियों में इतना खौफ है कि अगर उनके किसी भी रिश्तेदार को कोरोना हुआ है तो वो खुद ही परीक्षा देने नहीं जा रहे हैं। विद्यार्थी सोशल मीडिया में भी अपनी बात को लिख रहे हैं, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो व्हाट्सएप हो, चाहे वो यूट्यूब हो। ये एक विद्यार्थी हैं, काफी एक्टिव रहते हैं, विहांग सिंह। इन्होंने देखिए लिखा हुआ है कि मित्रों जान बचाओ, बड़ी बड़ी सिक्योरिटी वाले नेताओं को कोरोना हो चुका है, आप लोगों को तो हर जगह धक्के ही खाना पड़ेगा, ये बड़े पैर पसार चुका है। और हाँ, कोरोना से अभी मेरे 29 साल के गबरू जवान बीमारी रहित डेली योगा और रनिंग करने वाले रिश्तेदार की मौत हो गई है, उससे सदमा लगा है। और एक बात समझ में आई है कि यह कोरोना किसी को भी लील सकता है। जो बच रहे हैं वो भगवान की देन है, जो ठीक हो रहे हैं भविष्य में भी उनके जीवन के लिए खतरा बताया जा रहा है। यह कोरोना शरीर में रह करके दिल पर अटैक करता है, इसलिए कोशिश यह करें कोरोना जैसी भयंकर बीमारी किसी को ना हो। और अभी भी विज्ञान फेल है, इसके सही कारणों का पता तो ये देखिए इतना सारा टैग किया है। और अभी आज के समाचार पत्रों में भारत की स्थिति के बारे में भी लिखा हुआ है कि अमेरिका ब्राजील पिछड़े, देश में 24 घंटे में सर्वाधिक मरीज, बिगड़े हालात, संक्रमित 18 लाख के पार, 11 लाख से ज्यादा स्वस्थ हो चुके हैं। और कुल मिलाकर के कोरोना उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, पूरे भारत में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, इसलिए विद्यार्थी इस परीक्षा का विरोध कर रहे हैं। अगली सूचना है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी परीक्षा की। अभी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एक नोटिस जारी किया है और कहा है जिन विद्यार्थियों को खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा ना देना हो, जो डर रहे हो कोरोना से, या आर ओ ए आर ओ की जो परीक्षा 2016 वाली है पुनर्परीक्षा वो ना देनी हो, जो डर रहे हो, जिनको कोई समस्या हो, वो अपना अभ्यर्थन वापस ले सकते हैं। तो उसका विद्यार्थी विरोध कर रहे हैं। विद्यार्थियों का कहना है कि वो तो ठीक है, लेकिन उसमें एक ऑप्शन ये भी होना चाहिए कि विद्यार्थी अपने मनपसंद का परीक्षा केंद्र भी चुने। क्योंकि विद्यार्थी कोरोना संक्रमण की वजह से अपने घर पहुँच गए हैं, स्थितियाँ बदल गई हैं, दूर विद्यार्थी जा नहीं सकते हैं। पहले विद्यार्थियों ने कुछ और परीक्षा केंद्र मांगा था और अब विद्यार्थी कुछ और चाहते हैं सुविधा के लिए। लिखा है आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह के अभ्यर्थियों ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को लिखा पत्र, लिखा है नीचे की समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा अधिकारी 2016 की प्रारंभिक परीक्षा तेरह सितंबर को प्रस्तावित है, लेकिन इसके लिए आवेदन चार साल पहले लिए गए थे। अभ्यर्थियों को तब नहीं मालूम था कि कोरोना महामारी जैसी कोई आपदा आएगी। अभ्यर्थियों ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को पत्र भेज करके मांग की है कि परीक्षा में शामिल होने के लिए उन्हें मनपसंद सेंटर आवंटित किए जाएँ। अभ्यर्थन वापस लेने के लिए आयोग की ओर से मांगे गए अभ्यर्थ आवेदन से अभ्यर्थी संतुष्ट नहीं है। आर ओ ए आर दो हज़ार सोलह की प्रारंभिक परीक्षा तीन सौ इकसठ पदों पर आ, आ, के लिए 27 नवंबर 2016 को हुई थी, लेकिन बाद में ये पेपर आउट हो गया था और इस परीक्षा को स्थगित कर दिया गया था। अब 13 अगस्त को 13 सितंबर को ये परीक्षा आयोजित होनी है। इसी तरीके से यहाँ पर लिखा है कि पीसीएस अभ्यर्थियों को मिल गया है मनपसंद सेंटर चुनने का विकल्प। आयोग ने कोविड 19 के मद्देनजर पीसीएस 2019 की मुख्य परीक्षा के लिए इस बार गाजियाबाद जिले को भी केंद्र बना दिया है और अभ्यर्थियों को सेंटर बदलने के लिए विकल्प भी दिया है। अभ्यर्थियों से यह कहा गया है कि वह ऑनलाइन आवेदन करके मनपसंद का सेंटर चुन सकते हैं। तो आर ओ ए आर ओ दो सोलह के अभ्यर्थियों का कहना कि जब पीसीएस मेंस के अभ्यर्थियों की सुविधा दी गई है तो उन्हें भी मनपसंद का सेंटर चुनने का विकल्प दिया जाए। इसके बाद एक और सूचना है बेसिक की, लिखा ये बयान छपा हुआ है, अमित खरे सचिव हैं केंद्रीय मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय में। लिखा पांचवीं तक निजी स्कूलों में भी अंग्रेजी माध्यम बंद। अब इंग्लिश मीडियम की पढ़ाई जो है वो एलिमेंट्री एजुकेशन जो होती है उसमें नहीं होगी। लिखा केंद्रीय मानव संसाधन सचिव अमित खरे ने स्पष्ट किया कि नई शिक्षा नीति में पांचवीं तक अंग्रेजी मीडियम बंद करने का फैसला प्राइवेट स्कूलों पर भी लागू होगा। पत्रिका के साथ विशेष बातचीत में खरे ने कहा कि इस नीति से संबंधित उलझनों को दूर किया जाएगा। उन्होंने बताया कि सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों के लिए साझा प्रवेश परीक्षा अगले साल से ही शुरू हो जाएगी। उच्च शिक्षा में गरीब छात्रों को लैपटॉप मुहैया करवाने में केंद्र मदद करेगा। और जब उनसे पूछा गया कि नई शिक्षा नीति का आम छात्रों और अभिभावकों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो पहली क्लास से पहले पूर्व स्कूल पूर्व शिक्षा पर भी ध्यान दिया जाएगा। अभी जो व्यवस्था है साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स की व्यवस्था है वह खत्म हो जाएगी। इसी तरीके से अभी अगर तीन साल की डिग्री है और किसी कारणवश पौने तीन साल में पढ़ाई छोड़नी पड़ी तो कुछ नहीं मिलता है, लेकिन अब मल्टीपल एंट्री और एग्जिट की व्यवस्था होगी। वही यानी कि जो फर्स्ट ईयर के बाद छोड़ देगा उसको सर्टिफिकेट मिलेगा, जो सेकेंड ईयर के बाद में पढ़ाई छोड़ देगा उसको डिप्लोमा मिलेगा, जो थर्ड थर्ड ईयर के बाद में पूरी पढ़ाई पूरी करके विद्यालय छोड़ेगा तो उसको डिग्री की डिग्री मिलेगी।
इसके बाद में अगली सूचना है, आज से इलाहाबाद विश्वविद्यालय व संबद्ध कॉलेज खुलेंगे। लिखा इलाहाबाद विश्वविद्यालय और संबद्ध कॉलेज मंगलवार से शिक्षकों के लिए खुल जाएँगे। पूर्व में एक से इकतीस जुलाई तक विश्वविद्यालय और कॉलेज बंद किए गए थे। एक से तीन अगस्त तक अवकाश पड़ गया था और चार से शिक्षकों को बुलाया गया है। अभी केवल शिक्षकों को बुलाया गया है। वैसे तो उनतीस जुलाई को गृह मंत्रालय की ओर से जारी अनलॉक थ्री के लिए दिशा निर्देशों में देश भर के विद्यालयों और विश्वविद्यालयों, महाविद्यालयों और अन्य शिक्षा संस्थानों को 31 अगस्त तक बंद रहने देने का निर्णय लिया गया है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की ओर से स्पष्ट आदेश जारी नहीं होने के कारण इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन ने भी शिक्षकों को कोई भी छूट प्रदान नहीं की है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन का कहना है कि मंगलवार को मानव संसाधन विकास मंत्रालय से इस संबंध में संपर्क किया जाएगा। सत्रह अगस्त से पहले पढ़ रहे छात्र छात्राओं के लिए ऑनलाइन कक्षाएँ शुरू होनी है। और अगली सूचना है, आंगनबाड़ी कर्मियों को करना होगा डिप्लोमा। सरकारी स्कूलों में प्री प्राइमरी कक्षाएँ शुरू होने के साथ बेसिक स्तर के शिक्षक और आंगनबाड़ी कर्मियों को भी छह महीने और एक साल का विशेष प्रशिक्षण लेना होगा। बारहवीं और इससे उच्च स्तर पर शिक्षितों को केवल छह महीने का सर्टिफिकेट का कोर्स करना होगा, जबकि इससे कम शिक्षा वाली आंगनबाड़ी कर्मियों को एक साल का डिप्लोमा करवाया जाएगा। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति में इसका प्रावधान किया गया है। सरकार का मानना है कि इससे प्री प्राइमरी शिक्षकों को शुरुआती कैडर तैयार हो सकेगा। इस नीति के ज़रिए तो जो नई शिक्षा नीति है उसमें प्री प्राइमरी स्कूल को काफ़ी प्राथमिकता दी गई है और उसके लिए ये एक नई नीति बनाई गई है। अगली सूचना है उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में थोड़ी बहुत सक्रियता इस बीच में दिखी है। मैंने आप लोगों को बताया था कि जुलाई के लास्ट में कम से कम दो तीन परिणाम आए, आएँगे और वो दो तीन परिणाम आ चुके हैं और बहुत जल्द अगस्त के महीने में ही लगभग पंद्रह तारीख के आसपास, पंद्रह अगस्त के बाद में कुछ जो भर्तियाँ हैं उनके परिणाम फिर से जारी किए जा सकते हैं, खासतौर से जूनियर असिस्टेंट 2019 इत्यादि। इसके बाद में युवा कल्याण की जो सेकेंड लिस्ट है वो भी जारी हो सकती है। इस तरीके से आपको कुछ नोटिस यूपी ट्रिपल एस से देखने को मिल सकती हैं। पीईटी परीक्षा की बात करें तो उसमें अभी और देरी लग सकती है, कम से कम डेढ़ से दो महीने बाद ही पीईटी के जो आवेदन है वो लिए जा सकते हैं। और जब पीईटी हो जाएगा उसके बाद में ही यूपी ट्रिपल एस से नई भर्तियों के विज्ञापन और यूपी ट्रिपल एस की जो गति है वो आपको देखने को मिलेगी। यूपी ट्रिपल एस में जितना भी काम है सब पीईटी की वजह से रुका हुआ है। यह सरकार की ऐसी नीति है। तो दो चार महीने बाद, छः महीने बाद आपको यूपी ट्रिपल एस जो है वो गति देखने को मिलेगी। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दिया करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।